सब्सक्राइब कीजिए मेरे channel ABC of gardening and all को और बेल आइकन को दबाना मत भूलिए, जिससे आने वाले हर लेटेस्ट वीडियो की जानकारी सबसे पहले आप तक पहुँच सके।
सभी को ऋतु का नमस्कार और सभी का ABC of gardening and all channel पर स्वागत है। फ्रेंड्स, ये मेरे सामने आप देख रहे हैं, ये कृष्ण कमल रखा हुआ है। इसे हिंदी में राखी बेल और कौरव पांडव के नाम से भी जाना जाता है और इंग्लिश में इसे पैशन फ्लावर बोलते हैं। और ये जो प्लांट आप देख रहे हैं, इसके ऊपर मैंने पहले भी एक वीडियो बनाया है कि इसे लगाते किस तरीके से हैं। तो ये जो प्लांट आप देख रहे हैं, ये मेरा कम से कम पंद्रह इंच के पॉट में प्लास्टिक के गमले में लगा हुआ है और इसे मैंने कोकोपीट और वर्मी कंपोस्ट मिक्स करके लगाया था। ये जो है मैं पिछले दो साल से इसे ग्रो कर रही हूँ। जैसे ही मौसम में ठंडक आती है और कहना चाहिए इनके पौधों में नमी बनी रहती है, ये बहुत अच्छे खिलते हैं। मेरे यहाँ नीचे भी लगा हुआ है, ब्लू कलर का फ्लावर लगा हुआ है और ये जो है बारिश के बाद ज़्यादातर मैंने देखा है और ये जो मेरे इसमें टेरेस में लगा हुआ है, ये ठंड में इसको मैंने देखा है। और इसके कई रंग आते हैं मेरे पास। ये जो है ये रेड है, नीचे लगा हुआ है वो ब्लू है। इसमें मैंने light pink, dark pink, off white, ivory colour और लाइट ब्लू, डार्क ब्लू ऐसे शेड्स भी मैंने इसमें देखे हुए हैं। और इसके जो फल हैं वो खाए भी जाते हैं। आप देख रहे हैं मैंने गमले में इसमें पत्तियाँ डाली हैं क्योंकि ऑल ऑफ अ सडन जब मौसम चेंज होता है तो पौधे बहुत सारी पत्तियाँ जो है वो उनकी एकदम से जल के गिर जाती हैं। तो ये जो आप देख रहे हैं ये मैंने मल्चिंग की हुई है ताकि इसमें पानी में इवापोरेशन ना हो। जब इसकी पॉटिंग सॉइल में नमी बरकरार रहती है और अभी मैंने इनमें सब में खाद भी दी है तो इसमें नए नए शूट्स, अब इनका सीज़न भी आ गया है तो इसमें सब में नए नए शूट्स आप देखेंगे, नए नए ग्रोथ हर जगह आपको दिखेगी। ये जो प्लांट है आप इसे ऐसी जगह लगाइए जहाँ पर इसको सुबह की चार से पाँच घंटे की धूप मिल सके। मैं मैंने तो उसे ओपन टेरेस में रखा हुआ है, लेकिन नीचे वाला जो मेरा प्लांट है उसको कम से कम सुबह की चार ही घंटे की धूप मिलती है, लेकिन फिर भी वो जो है प्रोफ्यूज़ली खिलता जाता है। क्योंकि ये प्लांट्स जो हैं लगातार फ्लावरिंग करते जाते हैं तो हमें इनके खुराक का विशेष ध्यान रखना पड़ता है। तो इस ऐसे में बेस्ट होता है कि यदि आपके पास में पुराना खाद रखा है, कोई दो साल पुराना खाद, चाहे वो वर्मी कंपोस्ट हो, कॉम्पोस्ट है या गोबर की खाद है, तो आप उनको अपने इसमें जो है पौधा इसमें आप दे सकते हैं। मैं तो देखिए मैंने हाँ बारिश के समय मैंने इसको खाद भी दी, सब कुछ दिया, लेकिन मैंने देखा कि बारिश में तो ये नहीं खिला। फिर मुझे समझ में आया जैसे ही मौसम चेंज हुआ और इस दौरान मैंने अपने सभी जो ठंड के पौधे थे उनको सबको खाद दी। नीम की खली ज़्यादातर मैं पौधों को देती हूँ, जिससे उनको उनको बारिश में रूट रॉट की प्रॉब्लम ना हो। तो मैंने इसमें नीम की खली भी डाली और भी दूसरे जो घर की बनी हुई कॉम्पोस्ट है वो भी मैंने इसमें डाली। तो मैंने देखा कि थोड़े दिनों बाद इसमें ये नए नए शूट्स जो हैं वो डेवलप होने लगे हैं। और ये जब खिलने पर आता है तो इसके जो है एक के बाद एक इसके काफ़ी सारे फ्लावर्स खिलते जाते हैं। अभी तो काफ़ी फैल गया है। लास्ट ईयर तो सिर्फ एक ही स्टिक थी, अभी काफ़ी ज़्यादा ये हमारे यहाँ फैल गया है। तो इसे आप ज़मीन पे भी लगा सकते हैं, अपने टेरेस में भी आप लगा सकते हैं यदि आपको थोड़ा छाजन जैसा बनाना है तो इसको इसकी बेल को आप जो है तारों की सहायता से ऊपर इसको बांधते जाइए तो ये <clears throat> छाजन की तरह भी हो जाते हैं। और इसमें फ्लावर्स पाने के लिए ज़रूरी है कि आप महीने में एक बार इसको बहुत अच्छे से बनी हुई खाद दीजिए ताकि इसकी रिक्वायरमेंट पूरी हो सके। इसे आप जो इसके जो जैसे मैंने बताया कि इसके फल जो हैं वो आप खा भी सकते हैं, तो वो जो है वो अलग फल होता है, मतलब वो खाने वाला जो फल होता है उसकी बेल अलग होती है। इसे आप बीज से भी लगा सकते हैं और इसे स्टेम कटिंग से वेजिटेटिव प्रोपगेशन भी कर सकते हैं। तो उसमें स्टेम कटिंग या एयर लेयरिंग से आप इसे दो कई प्लांट्स बना के और इसे लगा सकते हैं। तो बस इतना ध्यान रखिए कि जिसमें आप बनाएं तो वो डाल जो है वो थोड़ी सी ड्राई मतलब एज्ड होनी चाहिए, एजेड होनी चाहिए वो, जिसमें जब आप पौधा बनाएं तो वो अच्छा पुख्ता तैयार हो आपका पौधा। और इसमें खुशबू भी बहुत अच्छी आती है। अच्छा, क्योंकि ये इसमें खुशबू भी आती है और दूसरा ये थोड़े से कुछ मीठा सा रस भी इनमें से रहता है, तो इनमें चींटियाँ काफ़ी लगती हैं। तो उस दौरान ज़रूरी है कि चींटियों को आप थोड़ा सा, चींटियों के लिए बेस्ट है कि आप थोड़ा सा लहसुन को पीस के उसका पानी थोड़ा सा पौधों में स्प्रे कर दीजिए शाम के समय में, तो उसकी गंध से जो है वो चींटियाँ नहीं आती। नहीं तो बेस्ट है कि थोड़ा सा सिनेमन का पाउडर आप कलियों पे स्प्रिंकल कर दीजिए, या फूल जब खिलने वाला रहता है तो फूल में स्प्रिंकल कर दीजिए, तो उससे भी चींटियाँ ख़त्म हो जाती है। लेकिन जब बहुत ज़्यादा फ्लावर्स होते हैं तो उस उस समय में ऐसा करना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो जाता है। तो उस समय बेस्ट है कि आप थोड़ा सा माइल्ड सोप सॉल्यूशन स्प्रे कर दीजिए, जिसकी जिससे, या नीम का ऑयल मिक्स करके स्प्रे कर दीजिए, जिससे चींटियाँ नहीं आएंगी। क्योंकि इस पर चींटियों का अटैक मैंने सबसे ज़्यादा देखा और लाल चींटियाँ मैंने देखी हैं। तो वो जो है थोड़ा सा जब हम फूल वूल तोड़ने जाते हैं तो थोड़ा सा वो प्रॉब्लम क्रिएट करती है। बाकी इसमें मेरे यहाँ दो साल से लगा हुआ है, मैंने इसमें कोई कीड़े मकोड़ों का बढ़वार मैंने इसमें नहीं देखा। अच्छा, ये तो मैंने पॉट में लगा रखा है। अभी जो एक प्लांट और है मेरे यहाँ जो आ, हमारे यहाँ ग्राउंड फ्लोर पे जो गार्डन है उसमें लगा हुआ है, तो वो तो बहुत अच्छा बढ़ रहा है। उसमें तो डेली फ्लावर्स आते ही, अभी भी उसमें ब्लूमिंग स्टार्ट हो गई। ये देखिए, ये ब्लू कलर का है और ये मेरा बेसमेंट वाला गार्डन है। अभी इसमें आ, मैंने स्पेशली कोई खाद नहीं डाली है, बस मैं पत्तियां जितनी भी गिरती हैं वो डालती जाती हूँ, तो उससे ये मेरा प्लांट जो है ये बहुत अच्छा रहता है और इसकी रिक्वायरमेंट पूरी होती रहती है, जिससे ये पता चलता है कि इनको ऑर्गेनिक रिच सॉइल चाहिए। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर अगले नए टॉपिक के साथ में अगले नए वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, thanks for watching, happy gardening.